हाय फूडीज, तो आज मैं बना रही हूँ amle ka Achaar Sirf पाँच मिनट के अंदर, साल भर ख़राब नहीं होगा और बिल्कुल भी कसैलापन नहीं है। तो इतना झटपट बनने वाला amle ka Achaar आप पूरी रेसिपी देखोगे तब ही बना पाओगे। तो पूरी रेसिपी को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं अपना झटपट सा बनने वाला आंवला का मज़ेदार स्वादिष्ट सा achar. इसको आप किसी भी चीज़ के साथ इंजॉय कर सकते हो। यहाँ मैंने 500 ग्राम आंवला लिए हैं। अच्छी क्वालिटी के आंवला लेना है और आधा कप तक ही पानी डालें इसके अंदर। और पानी डालने के बाद यहाँ पे आप वन टीस्पून सॉल्ट डालें, क्योंकि मैं amla achar के लिए बॉईल कर रही हूँ तो पानी मैंने थोड़ा कम ही लिया है, एक कप नहीं लिया है। चार विसिल लगानी है। चार विसिल लगाने के बाद आंवला अच्छे से कुक हो जाएगा और जो कि मैंने नमक डाला है तो इसमें बिल्कुल भी कसैलापन नहीं रहेगा। और इस तरह से अगर आप सीड्स निकालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है सीड्स निकालना, और नहीं तो आंवला में से गुठली निकालना बहुत मुश्किल काम है। तो जैसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा मैं इसको सीडलेस कर लूँगी और सीडलेस करते ही इसके पीसेस हो जाएंगे ऑटोमेटिकली चार। गाइस, amla ka Achaar बहुत फ़ायदेमंद होता है, साल भर आप रख के खाइए, ख़राब नहीं होगा, बहुत टेस्टी है और आप दाल चावल पराठा किसी के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देख रहे हैं 500 ग्राम आंवला लिया है, इसको जल्दी से बॉईल करने के बाद सीडलेस कर रही हूँ। पानी यहाँ पे बचा हुआ है तो आप इसको किसी भी पराठा वगैरह के साथ गूंद सकते हैं। achar में इसका यूज नहीं होगा, लेकिन अगर आप चटनी वगैरह बनाते हैं तो आप इसे उसमें यूज कर सकते हैं। यहाँ मैं अपने खड़े मसाले ले रही हूँ, राई, धनिया, सौंफ, जीरा, मेथी और अगर चाहें तो थोड़ा सा कलौंजी, वन टीस्पून कलौंजी भी ले सकते हैं। अच्छे से दो मिनट के लिए इसे करना है गरम। और गरम करने के बाद जैसे ही इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर अरोमा फील होने लगेगा, गैस को मैं जल्दी से कर दूंगी स्विच ऑफ। तो गाइस मेरा जो है मसाला अच्छे से हो चुका है रोस्ट और अब मैं इसे मिक्सी में डालूंगी और इसको मुझे करना है दरदरा। दरदरा जो मसाला होता है achar का वो बहुत achar के टेस्ट को बढ़ाता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे जल्दी से अपने जो मसाले हैं उसको मैं यहाँ पे एक ग्राइंडर के अंदर डाल रही हूँ। इसी के अंदर मैं कुछ मसाले भी यूज़ करूँगी पाउडर, जैसे कि मैंने यहाँ पे काला नमक ले लिया है और चिली पाउडर ले लिया है, सफ़ेद नमक ले लिया है और हल्दी पाउडर। तो बहुत ही बेसिक से मसाले हैं जो आपको आसानी से घर पे मिल जाएंगे। तो ये देखिए मैंने जल्दी से उसको हल्का सा कोर्स ग्राइंड किया। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सरसों का ऑयल डाला है। इसको गर्म करते ही मैंने ये जो आ, मसाले थे मैंने इसमें डाला है और थोड़े से ये जैसे ही तड़केंगे ना, झट से मैंने जो आंवला के पीसेस निकाले हैं उनको मैं इसके अंदर डाल दूंगी। गाइज आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि हम जो भी लाते हैं बहुत ही प्योर और ऑथेंटिक रेसिपीज होती हैं, जैसी हम दिखाते हैं वैसे ही बन के निकल के आएंगी। और आप नेक्स्ट रेसिपी क्या सीखना चाहते हो मुझे ज़रूर बताएं। आंवला की ही मैंने लौंजी भी बताई हुई है, तो आप वो भी देखें, वो भी बहुत टेस्टी बनती है। थोड़ा सा मैंने यहाँ मिर्ची का पाउडर डाला है क्योंकि मैं थोड़ा स्पाइसी चाह रही थी। आप मसालों को थोड़ा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो।
देखिए कितने अच्छे से मसाले जो हैं ऊपर से लग चुके हैं और कभी भी किसी भी चीज़ का achar बनाओ अगर मसाले ना अच्छे से कोट हो तो जो टेस्ट है बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी थोड़ा सा सरसों का तेल गरम करके रखा था, उसको इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा तेल की हमें ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपकी साइड में धूप आती है तो इसे दो दिन के लिए धूप में रख देना, बहुत ही अच्छा रहेगा और आप सेकंड जैसे इसे कंज्यूम कर सकते हो। मैं इसे कांच के मर्तबान या किसी भी बॉटल में बना के स्टोर कर रही हूँ। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो है ना पाँच मिनट की रेसिपी, पाँच मिनट में आप इसे बनाओ और साल भर के लिए आप इसे इंजॉय करो। अगर आपने बॉइलिंग का टाइम नहीं लगा हो तो जस्ट पाँच मिनट के अंदर आप इसको बना सकते हो। तो इसी तरह की मज़ेदार सी मैंने अपनी आंवला की लौंजी की रेसिपी भी शेयर की है, गाइज आप उसे भी चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने ऑयल और डाला है, सरसों का ही तेल लेना है हमें, ठीक है। बस इसको मैं कवर करके रख दूंगी। जी हाँ, हमारा amla ka Achaar जो है जो बन के रेडी हो गया है। इसको आप पराठा, दाल चावल किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी तो सभी को पता है कि आंवला कितना ज़्यादा हेल्दी होता है, है ना। तो हेल्थ के जो गुण हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। ये देखिए हमारी आंवला की लौंजी भी यहाँ पे रखी हुई है। Thank you for watching.